आपको बता दें कि हमारे भारत में बहुत सारे मंदिर अपने प्रकृतिक स्वंदरे के लिए काफी मश्यूर है बता दें कि तिर्वंतर पूरम मिस्तित पदनभश्वामी मंदिर भी दुनिया में काफी प्रसिद्ध है दरसल दुनिया के कुछ सबसे रहस्य में जगाओं में इसकी किंती होती है यहां देश विदेश से लोग डर्शन करने के लिए आते हैं और सबसे दिलजस्पात तो यह है कि भगवान विश्णू को समर्पित इस मंदिर में सिर्फ हिंदू धर्ब में आस्था रखने वाले ही चा सकते हैं यहां प्रवेश करने के लिए एक खास सरह के वस्र को धान करना बहुत ही जरूरी होता है इसके अलावा आपार संपति के चलते और इस मंदिर के दर्वाजे को सुप्रीम कोर्ट के समर्थन से खोला जा चुका है जिसमें इसके च्छे दर्वाजे को खोल कर एक लाग बतिस हजार करोड की संपति मिल चुकी है लेकिन साथवे द्वार को अभी भी खोला नहीं जा सका मंदिर के ग्रवग्रह में भगवान विष्णो की एक भव्य मूर्ती विराजमान है और जिसकार से इसकी देश के वैश्णों मंदिरों में खास किंटी होती है पर विष्ण का सबसे अमीर ये मंदिर अपने आप में ही काफी रहसे मैंगी है अतारे कि यहाँ एक दर्वाजा है जिसे माना जाता है कि कोई शिद्पूस ही खोल सकता है लेकिन आस तक इसे कोई नहीं खोल सका है वहीं ऐसी मानिता है कि दर्वाजा भगवान तक जाता है मगर इसका रहसे आस तक उजागर नहीं हो पाया है ऐसा कहा जाता है कि इस मंदिर के खजाने में दो लाग करोड का सोना है पर इत्यास कारों के अनुसार असल में इसकी अनुमनती राशी से कहीं तर्स कुना जादा होगी इस खजाने में सोने चानी के महेंगे चैन, हीरा, पन्ना, रूबी, तूजरे कीमती पत्थर, सोने की मुर्थियां रूबी जैसी कहीं बेशकिमती चीज़ें हैं जिनकी असल कीमत बहुती मुश्किल होगी गिंदी आपको बताने ऐसी मानिता है कि 18 सती में द्रफकोर्ण के राजाओं ने मंदिर में पधनाफ स्वामी की मुर्थिय के साफना करवाई थी जबकि इतिहासकारों की माने तो इसकी कहीं कोई ठोज चानकारी उबलब नहीं है ऐसे इस रहसे में मंदिर की 5000 साल पहले कल्यूक के पहले दिन स्तापित होने की कहानी चली आ रही है और इसके साथ ही त्रवनकोर राजगराने ने पूरी तरह से भगवान को अपना जीवन और संपत्ति सोब दी थी हाला की फिलहाल मंदिर की देख रेक का कार्य साही परिवार के अधीन एक प्राइवेट ट्रस्ट सम्हाल रहा है लोक मानिताओं के अनुसार 26 सदी में त्रवकोर के महराजा ने इस मंदिर का निर्मान करवाया था और अपने बेशकिमती खजाने को मंदिर के तहकाने और मोटे दिवारों की पीछे छिपाया था जिसके बाद से कई सालों तक किसी ने इसके दरवाजे को खोलने की हिम्बत नहीं की और इस तरह से बाद में इसे खापित माना जाने लगा कथाओं के अनुसार एक बार खजाने की खोश करते हुए किसी ने साथवे दरवाजे को खोलने की कोशिश की लेकिन कहते हैं कि जहरीले सापों के काटने से सब की मौत हो गई थी और ऐसी माननेता है कि तैखाना भी जो इस मंदिर का साथवा द्वार भी कहलाता है उसे सिर्फ कुछ मंत्रों के उच्चारन से ही खोला जा सकता है किसी भी आदूनिक तक्नीक की या दूसरे मानप्रियासों से खोलने की कोशिश की दिशावे मंदिन नस्ट हो सकता है जिस से भारी प्रले तक आ सकता है दरशल ये दरवाज़ा स्टील का बना है इस पर दो साप बने हुए हैं जो इस सवार की रक्षा करते हैं इसमें कोई नट बोल्ड या कबजा नहीं है बता दे कि ऐसा कहा जाता है कि इस दरवाज़े को नाग बंधम या नाग बसम मंत्रों का प्रयोक कर बंद किया गया है इसलिए उतनी सिद्यों के साथ ही इसे केवल गुरार मंत्र का सपस्ट और सटीक मंत्रों चार्ग के करके ही खोला जा सकता है अगर इसमें कोई गलती हो गई तो मृत्यों निश्चित मानी जाती है ऐसे हाल ही मैं एक यजी करता कि रहसे में स्थीती में मिरती हो चुकी थी नेक्स नाइन स्प्रीचल की रिपोर्ट